नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? अभी हाल ही में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने 2017 का क्राइम रिलेटेड डेटा एक रिपोर्ट की फॉर्म में पब्लिक किया। पूरे आर्टिकल में वैसे पॉइंट तो देखो एक ही निकलता है कि इस रिपोर्ट में काफ़ी सारी कमियाँ हैं। कल को अगर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पर क्वेश्चन आता है तो आप बता सकते हो कि क्राइम रिलेटेड डेटा को अच्छे से इकट्ठा नहीं किया जाता, इसी वजह से क्राइम से कैसे निपटा जाए अच्छे से पॉलिसीज बन नहीं पाती हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं रिपोर्ट में क्या-क्या कमियाँ हैं। वैसे यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछेगी कि आप बताइए नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने जो रिपोर्ट पब्लिश की थी उसमें क्या कमियाँ हैं, ऐसी संभावना देखो कम है। फिर भी हम जल्दी से इस रिपोर्ट में जो कमियाँ हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहली कमी तो देखो ये है, आईपीसी के अंदर यानी इंडियन पिनल कोड के अंदर जो प्रोविजंस नहीं हैं उनको क्राइम की एक कैटेगरीज में डाल के डेटा कलेक्ट किया गया है, जैसे ऑनर किलिंग। आईपीसी में ऑनर किलिंग के बारे में साफ-साफ कुछ नहीं बोला गया है, लेकिन बावजूद इसके इस बार नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के डेटा में ऑनर किलिंग को अलग से एक कैटेगरी मानी गई है और उससे संबंधित डेटा को कलेक्ट किया गया है। दूसरी कमी ये है, विभिन्न ऑफेंसेस के अंतर्गत जो डेटा कलेक्ट किया गया है, फॉर एग्जाम्पल इतने परसेंट मर्डर के केसेस में गिरावट आई या फिर मर्डर के इतने सारे केसेस सामने आए। देखो इस प्रकार का डेटा प्रिजन का नहीं कलेक्ट किया गया है। मतलब ये भी तो हमें पता होना चाहिए ना कि मर्डर के केसेस में कितने जो एक्यूज्ड हैं वो अंडर ट्रायल हैं, कितने कन्विक्ट हो चुके हैं। अगर इस प्रकार का डेटा प्रिजन संबंधित भी उपलब्ध होता तो डेटा को क्रॉस वेरीफाई किया जा सकता था, लेकिन प्रिजन संबंधित इस प्रकार का डेटा कलेक्ट नहीं किया गया है। तीसरी कमी डेटा में देखो ये है, रिहेबिलिटेशन होता है जेल्स में, आपको पता है अपराधियों का रिफॉर्म्स लाने के लिए उनमें काफ़ी सारी प्रोग्राम चलाए जाते हैं। सिर्फ ये डेटा उपलब्ध है कितने सजा याफ्ता मुजरिमों ने उन प्रोग्राम्स को ज्वाइन किया, अपने आप को इनरोल करवाया, लेकिन क्या रिजल्ट निकल के आया उन प्रोग्राम्स का और बाद में कितने अपराधियों ने उन प्रोग्राम्स को रेगुलरली अटेंड किया, कंटिन्यू किया, इस प्रकार का कोई डेटा रिपोर्ट में शामिल नहीं है। तीसरा, चौथा पॉइंट डिस्कस करते हैं। देखो एक वर्ड होता है रेसिडिविज्म। रेसिडिविज्म का मतलब यह होता है वो अपराधी जिन्होंने ऑलरेडी अपराध किया है, छूटने के बाद या फिर फरलो पर आने के बाद, बेल पर आने के बाद अगर उसके द्वारा फिर से अपराध किया जाता है, क्राइम किया जाता है, तो वो कहलाएगा रेसिडिविज्म।
तो रेसिडिविज्म से संबंधित डेटा तो कलेक्ट किया गया है रिपोर्ट में, लेकिन वो क्लियर नहीं है। जैसे देखो, जिन अपराधियों ने अपराध किया उनके पहले अपराध का नेचर क्या था इस बारे में नहीं बताया गया है। इसके अलावा काफ़ी सारे ऐसे एक्यूज्ड पर्सन्स अभी जिनका ट्रायल खत्म नहीं हुआ है, यानी वो अपराधी साबित नहीं हुए हैं, उनके द्वारा अपराध किया गया, उनको भी रेसिडिविज्म की कैटेगरी में डाल दिया गया है। इसके बाद लास्ट में रिपोर्ट की पांचवी कमी के बारे में बताया जाता है। डेटा की सहायता से ये बताया जाता है कि रिपोर्ट में कहीं पर तो ये बताया जाता है मर्डर के इतने परसेंट केसेस में चार्जशीट फाइल की गई, लेकिन इसी रिपोर्ट में दूसरी जगह पर यह भी बताया जाता है मर्डर के इतने परसेंट केसेस को डिस्पोज किया गया, लेकिन डेटा सेम नहीं है, अलग-अलग डेटा सामने आता है और क्लैरिफाई नहीं किया गया है कि पहले वाला जो पॉइंट है वो क्या बोलना चाहता है और बाद वाला जो पॉइंट है वो किस ओर इशारा कर रहा है। तो इस प्रकार की बहुत सारी कमियां हैं इस रिपोर्ट में। ये जो डेटा दिया हुआ है ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि देखो ये पूरा जो आर्टिकल है ज़्यादा संभावना यही है कि एक पॉइंट की फॉर्म में आप इस आर्टिकल को इस्तेमाल कर सकते हो। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के बारे में जब क्वेश्चन आता है या फिर प्रिजन रिफॉर्म्स के बारे में जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो उस समय आप डेटा की इंपॉर्टेंस को हाईलाइट कर सकते हो और बता सकते हो अभी जो डेटा कलेक्ट किया जाता है मेथड में काफ़ी सारी कमियां हैं, अगर सही डेटा सरकार के पास उपलब्ध नहीं होगा तो कैसे सही और इफेक्टिव पॉलिसीज को फॉर्मुलेट किया जाएगा सरकार के द्वारा। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.